फ्रेंड्स, सोया बड़ी की सब्जी तो आप लोगों ने बहुत तरीके से बनाकर खाई होगी, बट एक बार हमारे तरीके से भी सोयाबीन बड़ी की सब्जी बनाकर टेस्ट करिएगा, ये आप लोगों को भी बहुत पसंद आएगी। सोया बड़ी की सब्जी बहुत कम सामान में झटपट से बन जाती है और ये खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगती है। फ्रेंड्स, यदि आप लोगों को हमारी सोया बड़ी की सब्जी बनाने की रेसिपी पसंद आए तो आप लोग हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब हम फटाफट से देख लेते हैं सोया बड़ी की सब्जी आसान तरीके से कैसे बनाते हैं। हेलो एवरीवन, मैं Kimi Rathore, आज की बेस्ट रेसिपी में आपका स्वागत है। सोया बड़ी की सब्जी बनाने के लिए हमने 100 ग्राम सोया बड़ी ली है। सोया बड़ी को सोया चंक्स भी बोलते हैं। सोया बड़ी की सब्जी बनाने के लिए और हमने सामान ऐड किया है दो कट किए हुए प्याज, एक टमाटर, दो हरी मिर्च, थोड़ा अदरक, थोड़ा लहसुन, दालचीनी का टुकड़ा और तेज पत्ता। सबसे पहले हम सोया बड़ी को उबाल लेंगे। उबालने के लिए हमने गैस ऑन कर दिया है, गैस पर कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई में दो गिलास पानी ऐड कर देंगे। गैस की आंच तेज रखेंगे और पानी को कड़क गर्म होने देंगे। पानी अच्छा गर्म हो गया है, अब हम इसमें सोया बड़ी ऐड कर देंगे। एक उबाल आने तक सोया बड़ी को पकाएँगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। हमें तेज आंच पर सोया बड़ी को पकाते हुए छः से सात मिनट हो गए हैं। सोया बड़ी अच्छे से पक गई है और ये पकने के बाद सॉफ्ट भी हो गई है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। गैस बंद करने के बाद सोया बड़ी को थोड़ी देर ठंडा होने देंगे और फिर इसे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। हम सोया बड़ी को जाली वाली छन्नी से बाउल में ट्रांसफ़र कर रहे हैं ताकि सोया बड़ी में थोड़ा बहुत पानी हो वो छन्नी से निकल जाए। पिछले वीडियो में हमने सोया बड़ी की तीन से चार रेसिपियां आसान तरीके से बनाकर शेयर की है। आप लोग हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। सोया बड़ी ठंडी हो रही है तब तक हम मिक्सी में पेस्ट बना लेंगे। जार में कट किए हुए प्याज ऐड कर देंगे, अदरक ऐड कर देंगे और लहसुन ऐड कर देंगे और इन तीनों को एक मिनट के लिए मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे। सोया बड़ी की सब्जी बनाने के लिए मसाले आप लोग अपने हिसाब से भी थोड़े बहुत कम ज़्यादा ऐड कर सकते हो। इस तरह से हमने इनका पेस्ट बना लिया है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। सोया बड़ी को हमने ठंडा करने के लिए रखा था, पूरी तरह से ठंडी हो गई है। अब इसको हाथ से निचोड़कर इसका सारा पानी अलग कर देंगे। फ्रेंड्स, सोया बड़ी पूरी तरह से ठंडे होने के बाद ही आप इस तरह से हाथ से निचोड़कर इसका पानी अलग करें। यदि आप गरम-गरम को इस तरह से हाथ से निचोड़ेंगे तो आपके हाथ जल सकते हैं, इसलिए इस बात का जरूर ध्यान रखें। सोया बड़ी का सारा पानी अलग करके इसे एक बाउल में इकट्ठा कर लेंगे। इस तरह से हमने सोया बड़ी को सूखा कर लिया और इसका पानी अलग कर दिया है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस को, इस पानी को फेंक देंगे। सोया बड़ी की सब्जी बनाने के लिए हमने फिर से गैस ऑन कर दिया है। गैस पर कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच ऑयल ऐड कर देंगे। ऑयल को गर्म होने देंगे। गर्म हो गया है ऑयल, अब इसमें दो तेज पत्ते डाल देंगे, दो दालचीनी के टुकड़े ऐड कर देंगे।
एक टीस्पून जीरा ऐड कर देंगे। जीरा को थोड़ी देर चिटकने देंगे। अब इसमें प्याज लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे। गैस की आंच मीडियम रहने देंगे और प्याज लहसुन के पेस्ट को चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। जब तक ये हल्के गोल्डन ब्राउन रंग का नहीं हो जाता, तब तक इसे लगातार चलाते हुए फ्राई करना है। कट की हुई दो हरी मिर्च ऐड कर देंगे। हमें तेज आंच पर मसाले को पकाते हुए तीन से चार मिनट हो गए हैं। मसाला अच्छे से सिक गया है और सिकने के बाद इसका कलर भी हल्के गोल्डन ब्राउन रंग का हो गया है। हमें मसाले को इतना ही भुनना है। अब हम इसमें टमाटर ऐड कर देंगे। टमाटर को भी सॉफ्ट होने तक पकाएँगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। सोयाबीन बड़ी की सब्ज़ी बनाने के लिए आप लोग टमाटर की प्यूरी बनाकर भी ऐड कर सकते हो। हम इसमें प्यूरी बनाकर नहीं ऐड कर रहे हैं, टमाटर को कट करके ऐड कर रहे हैं। टमाटर भी सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसमें मसाले ऐड कर देंगे। हमने दो टीस्पून लाल मिर्च पाउडर लिया है, एक टीस्पून नमक लिया है, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और दो टीस्पून धनिया पाउडर। मसाले में थोड़ा पानी मिलाकर चम्मच की सहायता से इस तरह से चला देंगे और सारे मसाले को अच्छे से मिला देंगे। हमने चार से पाँच टीस्पून के लगभग मसाले में पानी ऐड किया है। सोया बड़ी की सब्ज़ी में इस तरह से मसाले को पानी में घोलकर ऐड कर देने से सब्ज़ी में साइन भी अच्छे से आएगा और टेस्ट भी खाने में बहुत अच्छा आएगा। अब हम सारे मसाले को अच्छे से चला देंगे। मसाले ऐड करते समय गैस की आंच धीमी रखेंगे। एक छोटी चम्मच गरम मसाला ऐड कर देंगे। एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। कश्मीरी लाल मिर्च ज़्यादा तीखी नहीं होती है, इससे सब्ज़ी का कलर अच्छा आएगा। मसाले में थोड़ा पानी ऐड कर देंगे और अच्छे से चला देंगे। गैस की आंच धीमी रखेंगे और मसाले को ढककर तीन से चार मिनट तक पकाएँगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। हमें धीमी आंच पर मसाले को पकाते हुए तीन से चार मिनट हो गए हैं। अब हम मसाले को देखते हैं। मसाला अच्छे से सीख गया है और इसकी खुशबू भी अच्छे से आ रही है। मसाले को इतना ही पकाना है। अब हम इसमें सोया बड़ी ऐड कर देंगे। सोया बड़ी को मसाले में अच्छे से मिला देंगे ताकि सारा मसाला सोया बड़ी में अच्छे से मिल जाए। सोया बड़ी की सब्ज़ी आप लोग सूखी भी बना सकते हो और सूप वाली बना सकते हो। आज हम आप लोगों को सोया बड़ी की सूप वाली सब्ज़ी बनाना बता रहे हैं। हमने सोया बड़ी को मसाले में अच्छे से मिला दिया है। अब हम इसमें एक टीस्पून किचन किंग मसाला ऐड कर देंगे। किचन किंग मसाला को भी सोया बड़ी में अच्छे से मिला देंगे। सारे मसाले को अच्छे से मिला दिया है। अब हम इसमें डेढ़ गिलास पानी ऐड कर देंगे। सोया बड़ी की सब्ज़ी में पानी आप लोग अपने हिसाब से भी थोड़ा बहुत कम ज़्यादा ऐड कर सकते हो। अच्छे से मिला देंगे। एक उबाल आने तक इसे पकाएँगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। पानी ऐड करने के बाद सोया बड़ी को पकाते हुए चार से पाँच मिनट हो गए हैं। सोया बड़ी में उबाल आ गया है। सोया बड़ी अच्छे से पक गई है और पकने के बाद इसका सूप भी गाढ़ा हो गया है।
तेज पत्ता और दालचीनी का फ्लेवर सब्जी में चले गया है, अब हम इसको निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं हमारी सोया बड़ी की सब्जी देखने में जितनी delicious लग रही है, खाने में भी उतनी ही टेस्टी लगेगी। हमने दालचीनी के टुकड़े और तेज पत्ते को सब्जी से अलग कर दिया है। अब हम इसमें हरा धनिया ऐड कर देंगे। हरा धनिया को भी सब्जी में अच्छे से मिला देंगे। मसालेदार और चटपटी सोया बड़ी की स्वादिष्ट सब्जी बन गई है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और सब्जी को बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। आप लोग इस तरह से सोया बड़ी की सूप वाली सब्जी बनाकर ज्वार मक्का की रोटी, चपाती और पराठे के साथ भी खा सकते हो। फ्रेंड्स, यदि आप लोगों को हमारी सोया बड़ी की सब्जी बनाने की रेसिपी पसंद आए हो तो आप लोग हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को हमारी सोया बड़ी की सब्जी बनाने की रेसिपी कैसे लगी, ताकि हम आप लोगों के लिए हर रोज़ नई नई रेसिपीज़ लाते रहें। कल फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।